बहुत सारे क्रिएटर आपको ही पता होंगे, इस चक्कर में उन्होंने यूट्यूब छोड़ दिया। डिप्रेशन के चक्कर में। काफ़ी इंडिया के भी हैं, काफ़ी बाहर के भी हैं कि ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं, वीडियो बनानी बंद कर देते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो ये इन्हीं चीज़ों की वजह से होता है, लेकिन जनता समझती नहीं। चक्कर क्या होता है, कोई बंदा ऊपर चढ़ रहा होता है ना तो हजम नहीं होता कई बंदों से, वो कहता है ये कैसे चढ़ रहा है, पेलो इसको। तो बस वही वाला हाल होता है, वो पेलने के चक्कर में ऐसा पेल देता है, सामने वाला बंदा वाला डिप्रेशन में चला जाए, मर जाए, उनको कोई फ़र्क।
और भाई पता है आपको भेजने वालों को ना भेजने के बाद याद भी नहीं रहता हमने किसको क्या भेजा है।
हाँ ये भाई ऐसी भी एक स्टोरी मैं बताता हूँ।
वो मजे मजे में ऐसे ही भेज देते हैं कि क्या पता रिप्लाई आ जाए, क्या पता मतलब
कुछ गंदा लिखेंगे तो देखेगा ही।
कुछ ऐसा भेजो उन्हें रिप्लाई करो ना तो वो कहते हैं भाई बस इसीलिए तो मैसेज कर रहा था, आप एक बार रिप्लाई कर दो।
हाँ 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 ऐस अभी ना मैंने एक फ़ोटो डाली थी कल परसों, ठीक है, कि गाना शूट हो रहा है मेरा, उस पर एक लड़की ने लिखा हुआ था शेम ऑन you, ठीक है भाई। तो मैंने, मेरी आदत है कि जो लिखता है ना, या तो मैं उसको ब्लॉक कर देता हूँ कि हाँ भाई आगे भी ऐसे कमेंट करता रहेगा। पहले उसकी आईडी खोल के देखता हूँ, उसके मैसेजेस में जाता हूँ कि कभी मैसेज कराओ। उसके मैसेजेस में गया, लड़की ने लिखा हुआ था कि भाई आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, ये है, एक बार मिलना चाहती हूँ, फलाना ढिमकाना, ठीक है। बड़े सारे मैसेजेस थे और अब सबके तो पढ़ नहीं सकते, तो बड़े सारे मैसेजेस थे और मेरा रिप्लाई नहीं गया ना। नीचे उसमें गंदा कुछ नहीं था, लेकिन मेरे कमेंट सेक्शन में आके लिख रही शेम ऑन you, बस इतना ही लिखा हुआ था। तो वही बंदे हैं कि हाँ प्यार कर रहे हैं, अगर हम रिप्लाई नहीं कर पा रहे तो चल तेरी। एक बार पहले भी ऐसा हुआ था, एक बंदा मेरे को गालियाँ लिख रहा कमेंट्स में, उसकी आईडी खोली, मैसेज खोले, भैया आपसे मिलना चाहता हूँ, ये है, आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, आपकी शॉप पर भी गया, ये गया, वो गया। कम से कम छः महीने हो गए थे उसको मैसेज करते करते, क्योंकि रिक्वेस्ट इतनी सारी आती भाई, कहाँ जिसकी आती है ऊपर होती रहती है, वो नीचे जाती रहती है पुरानी वाली। तो फिर उसने नीचे गालियाँ देनी शुरू कर दी, तेरी माँ की, तेरी बहन की, रिप्लाई नहीं करेगा तू साले, ये है, तेरी ये औकात हो गई। अरे भैया हमें पता भी तो, कोई मैसेज कर रहा है हमें ऐसे, और पता भी है तो कितने मैसेज पढ़ लेंगे।
अच्छा प्रभजोत भाई, कि जो डेली व्लॉगर्स अभी आ रहे हैं या फिर जो डेली व्लॉगर्स हैं जो रेगुलर कंटेंट बना रहे हैं, उनके लिए कितना ज़रूरी है व्लॉग में एक्सपेंसिव चीज़ें दिखाना, be it a bike, car, ये खुद की नीड के लिए कर रहे हैं, व्यूज़ के लिए कर रहे हैं या क्या है आपके हिसाब से, मैं ये जानना चाहता हूँ।
देखो कुछ बंदे हैं व्यूज़ के लिए भी कर रहे हैं, कि जैसे अभी नए नए यूट्यूबर्स आ रहे हैं तो उनको लगता है कि भाई अगर इनकी वीडियो एच टू लेके उठ रही है या गाड़ियाँ लेके उठ रही हैं तो हम भी यही करते हैं। तो उन्होंने पैसे उधार उधूर लेके महंगी बाइक ले ली, अब चैनल नहीं चला, वो उधार भी ले लिए, अब चैनल भी नहीं चला, वो ऐसे डिप्रेशन में चल जाते हैं। वो मेरे को मेल डालते कि भाई मरने वाली हालत हो रही है, मेरे को बीस हज़ार दे दो। ऐसी मेल मेरे को दिन की सौ आती हैं, आप मेरी मेल देखना, सौ मेल यही होती है, भाई मेरे को पचास हज़ार चाहिए, मैं डिप्रेशन में जा रहा हूँ, मैंने उधार ले लिया, मेरा चैनल नहीं चल रहा, मैं मर जाऊँगा, मेरी मदद करो, मेरा आखिरी मेल आपको कर रहा हूँ, इसके बाद मर जाऊँगा तो आप जिम्मेदार होगे। तो ऐसे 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 ऐसी ऐसी मेलें करते हैं। तो ऐसा नहीं है भाई, अब मेरे पास नहीं थी बाइकें वाइकें, तो मेरे को शौक था, तब भी तो हमने चैनल चलाया ना अपना। चैनल चला, उसके बाद हमने कमाया, ठीक है, जनता से ही कमाया, यूट्यूब से ही कमाया, और अब अपने शौक पूरे कर रहे हैं। और जो कर रहे हैं, पहले हमारे पास, मेरे पास एफ बाइक होती थी, पापा का एनवी स्कूटर होता था, तब मैं उस पर व्लॉग बनाता था, एनवी पे व्हीली मार के दिखा दी, कुछ कर दिया, एफ में कोई पीछे डिस्क लगवा दी, डिस्क प्लेट नहीं आती पीछे, उस पर बनाते थे। आज हमारे पास एच टू है तो हम एच टू पे बना रहे हैं। लेकिन देखने वाले को, जो नया देखने वाला आता है, जैसे कोई अपने को आज से देखना शुरू करा, उसने देखा भाई ये तो एच टू पे वीडियो बना रहा है, डेढ़ मिलियन व्यूज़, अपने को भी एच टू चाहिए। लेकिन पुरानी वीडियो तो खोल के देखो भाई, एन वी स्कूटर चलाते थे हम, साइकिल चलाते थे, ठीक है। मैं अपनी फैमिली के साथ ना भाई पच्चीस साल तक दो ही कमरों में रहा हूँ। आगे शॉप होती थी हमारी, पीछे दो कमरे होते थे, एक में दादी रहती थी, दादी आ, की हाफ बॉडी पैरालाइज थी, बिल्कुल भी चल नहीं पाती थी, और पीछे वाले कमरे में जो लास्ट रूम होता था उसमें पापा, मम्मी, मैं, मेरी बहन एक ही बेड पे सोते थे, ठीक है। उसी कमरे में एसी होता था, दादी कमरे में एसी नहीं होता था, तो मैं दादी के साथ सोता था, रात को कुछ ज़रूरत ना पड़े। और मेरे को इतनी गर्मी लगती थी, दादी को ठंड लगती थी, मेरे को गर्मी लगती थी, तो पूरी रात मैं ना सो नहीं पाता था कि बीच में एक घंटे के लिए नींद आई खुल गई। और मेरी मम्मी उठती थी पाँच बजे पाठ वगैरह करने के लिए, तो मैं वेट कर रहा था कब पाँच बजे मम्मी उठ के यहाँ पर आए और मैं उठ के उस रूम में जाऊँ ताकि मेरे को दो तीन घंटे के लिए अच्छी नींद आ जाए। तो हमने वो वाला टाइम भी देखा है, लेकिन तब हम यूट्यूब पे नहीं थे, तो लोगों को क्या पता कि हाँ ऐसा भी टाइम था इनका। तो सारा टाइम होता है। अभी देखने में ये लगता है कि भाई बड़ी बाइकें दिखा रहा है, तो हमें ऐसा ज़रूरी नहीं है भाई, आपके पास जो चीज़ है ना आप वो दिखाओ, आप साइकिल दिखाओ। अभी गाँव में मैंने एक चैनल देख रहा था, नाम मेरे को ध्यान नहीं है, कल ही देखा मैंने, तो उसमें एक फार्मर है, वो वीडियो डालता है कि कैसे बारिश हो गई, अब मैं कैसे बचाऊँ इसको, कैसे उगा रहा हूँ, कितनी मेहनत कर रहा हूँ, मेहनत करके मुझे क्या मिलता है। भाई एक एक वीडियो पे दस दस मिलियन व्यूज़ है। उसके पास तो नहीं है महंगी बाइक ना महंगी गाड़ी, वो जो कर रहा है वो दिखा रहा है। तो कहने का मतलब है आप कुछ भी कर रहे हो ना, आपकी जनता को पसंद आना चाहिए। अगर जनता को पसंद आ रहा है तो आप आगे बढ़ते रहोगे, जनता को मज़ा नहीं आ रहा फिर तो आप महंगी बाइक क्या एरोप्लेन खरीद के घर ले रख लो, तब भी नहीं चलोगे।
एक महीने बाद उससे बोर हो जाएंगे लोग, किसी ना किसी से बोर तो होंगे ही।
हाँ, उनको आपको एक एक वो है, ये हम क्या है ना, हम सीरियल बना रहे हैं, जो रेगुलर व्लॉगर है ना, रेगुलर मीन्स डेली व्लॉगर, वो एक सीरियल है लोगों की तरह, कहानी घर घर की, क्योंकि साथ भी कहीं बहुत डेली आता है, आज क्या होना है कल क्या होना है, तो वो सीरियल है, उनको एंटरटेन करते रहो और उनको तुमसे प्यार हो जाए कि हाँ भैया मज़ा आ रहा है।